हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Aj Ayurveda में। देखो, आज मैं बताऊंगा आपके आपके बच्चों के लिए दिमाग की तेज, दिमाग को तेज़ करने के लिए एक ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा जिसे आप बना के घर पे यूज़ कर सकते हो। खाना खाने के बाद इसे यूज़ करना है दूध के साथ और कोई परहेज़ नहीं है। दिमाग इतना तेज़ हो जाएगा, जिन लोगों को दिमाग से जो लोग डिस्टर्ब रहते हैं या मानसिक तनाव रहता है, जिनको बहुत ज़्यादा समस्या रहती, सोचते रहते हैं, दिमाग ख़राब रहता है, दिमाग पे गर्मी रहती है, उन लोगों के लिए ये नुस्खा बहुत ही कारगर है, बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त है। नुस्खा क्या है, नुस्खा मैं आपको बता दूं। देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, 50 ग्राम सूखे धनिया, सूखे धनिया लेने हैं आपको 50 ग्राम। उसके बाद 50 ग्राम आपको इलायची लेनी है, हरी वाली, छोटी वाली इलायची। उसके बीज निकालने हैं। लगभग 100 ग्राम इलायची लोगे तब 50 ग्राम बीज निकलेंगे। धनिया, इलायची, उसके बाद आपको लेना है अजवाइन। वैसे अजमोद लिया जाता है, लेकिन शायद आपको पता ना, अजमोद होता है छोटा छोटा, अजवाइन होती है थोड़ी बड़ी, आपको नहीं मिलेगा। आज अजवाइन डालना, 50 ग्राम अजवाइन ले लो। 50 ग्राम अजवाइन लेने के बाद इन तीनों चीज़ों को पीस कर और किसी डब्बे में भर के रख लो। अब इसमें एक और चीज़ मिलानी है, इनसे आधी जितनी आपने ये पाउडर बनाया है धनिया का, अजवाइन का और इलायची का, तो इनका जितना पाउडर बनाया आपने उससे आधा आपको मिश्री लेनी है। मिश्री आप, मिश्री आप इसमें मिक्स कर दो। और हाँ, एक चीज़ और डाल लो इसमें, सौंफ और डाल लो 50 ग्राम, तो ये बहुत अच्छा और भी अच्छा हो जाएगा। जब आप इसमें सौंफ डालोगे 50 ग्राम तो और अच्छा हो जाएगा ये। तो आप इसको डाल के पीस के पाउडर कर लो। पाउडर करने के बाद इसको आराम से आप भर के रख लो किसी में। भर के रखने के बाद मिश्री मिक्स कर लो इसमें आधी, इससे आधे वजन की। मिक्स करने के बाद आराम से भर के रखने के बाद सुबह शाम खाना खाने के बाद आप इसे आधा आधा चम्मच आप, आपके बच्चे, आपके मतलब कोई भी ले सकता है। सुबह शाम खाना खाने के बाद दूध के साथ इसे कोई भी यूज़ कर सकता है खाना खाने के बाद। तो ये था नुस्खा, बहुत ही कमाल का नुस्खा है, ज़बरदस्त नुस्खा, अच्छा नुस्खा है। अगर आप इसे यूज़ करोगे तो बल्ले बल्ले हो जाएंगे, ठीक है, दिमाग सही हो जाएगा। तो ठीक है, चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का। नमस्कार।